Hello friends, welcome to SEEKHSHA। तो कैसे हैं आप सब? आशा करते हैं सभी लोग अच्छे होंगे और ज़ोरों शोरों से पढ़ रहे होंगे। तो Computer Applications पे पहले भी आपको एक लेक्चर मिल चुका है, ये लेक्चर 2 है। पहले 5 क्वेश्चंस डिस्कस किए थे Computer Applications के। इस वीडियो में 10 क्वेश्चंस रहेंगे। मैंने आपको पहले भी बताया है, आपके 2017 के एग्जाम में अराउंड 5 क्वेश्चंस थे जो Computer Application से आए थे और आपके सिलेबस में भी है। बहुत ज़्यादा मुश्किल क्वेश्चन नहीं रहते हैं, जनरल से रहते हैं। तो MCQs प्रैक्टिस करने से अपना काम जो है हो जाएगा इसमें, ठीक है। तो 10 क्वेश्चंस डिस्कस करेंगे इसमें। प्रोसेस वही है, क्वेश्चन आएगा, सुनिएगा, समझिएगा, वीडियो को पॉज कीजिएगा, फिर आंसर देखिएगा, खुद से ट्राई करने की कोशिश करें ज़रूर, और कमेंट सेक्शन में अपना स्कोर भी शेयर करें, ठीक है। चलिए, तो first question, a dash is a software program use to view web pages. Software program जो आप वेब पेजेस यूज व्यू करने के लिए यूज करते हो। हम सब इंटरनेट चलाते हैं, हम सब web pages, different different web pages on करते हैं। यूट्यूब जिस पर आप ये वीडियो देख रहे हो, एक वेब पेज है जिसको आप ओपन कर रहे हो, तो किसके थ्रू ओपन करते हो यूट्यूब, ठीक है। कंप्यूटर में आप सीधा यूट्यूब लिखोगे तो खुलेगा नहीं, एक सॉफ्टवेयर प्रोग्राम चाहिए। तो क्या होगा, सिंपल सा है, साइट, होस्ट, लिंक या ब्राउजर। तो सॉफ्टवेयर प्रोग्राम, सॉफ्टवेयर, सॉफ्टवेयर क्या है सॉफ्टवेयर वो, तो वो है आपका ब्राउजर। ऑप्शन डी इसमें आंसर हो जाएगा, ठीक है। सिंपल सा क्वेश्चन है, बहुत ज्यादा डिटेल में एक्सप्लेनेशन में जाने की जरूरत नहीं है, जनरल सी चीज है जो हम डेली यूज करते हैं और Computer Applications का मतलब ही ये होता है, ठीक है। चलिए सेकंड क्वेश्चन देखिए, the box that contains the central electronic component of the computer is. एक ऐसा बॉक्स जिसमें कंप्यूटर का सेंट्रल इलेक्ट्रॉनिक कंपोनेंट होता है। जनरल में भी अगर कंप्यूटर के बारे में आप थोड़ी सी इंफॉर्मेशन रखते हैं तो बहुत आसानी से आप इसका सवाल का जवाब दे देंगे। Central electronic component, motherboard, system unit, peripheral या फिर रैम, ठीक है। तो आंसर इस केस में क्या हो जाएगा, इसमें होगा आपका answer option B, system unit, ठीक है। ऑप्शन बी जो है system unit will be the correct answer. Alright, चलिए, A computer case, also known as computer chassis, tower, system unit or cabinet is the enclosure that contains most of the components of a personal computer. तो ये डिफरेंट नेम्स भी आपको थोड़ा सा आइडिया होना चाहिए। जैसे अभी क्वेश्चन में आपको सिस्टम यूनिट था ऑप्शन में, वैसे ही टावर भी हो सकता था, कैबिनेट भी हो सकता था, कंप्यूटर चेसिस भी हो सकता था। तो थोड़ा सा आइडिया रखेंगे तो बेहतर रहेगा। थर्ड क्वेश्चन देखेंगे, which characteristic of read only memory makes it useful. देखिए कंप्यूटर में दो तरह की मेमोरीज होती हैं, एक होती है आपकी रोम जिसको आप रीड ओनली मेमोरी कहते हो, और एक होती है आपकी रैम, ठीक है। तो यहाँ पर क्वेश्चन आपसे रीड ओनली मेमोरी के बारे में पूछा गया है और कौन सा करेक्टरिस्टिक है जो इसको यूजफुल बनाता है। पहला स्टेटमेंट क्या कह रहा है, ऑप्शन ए क्या कह रहा है, ROM information can be easily updated, ठीक है। दूसरा क्या कह रहा है, data in ROM is non volatile, that is it remains there even without electrical power. Third option क्या कह रहा है, ROM provides very large amount of inexpensive data storage, very large amount of storage है। और चौथा ऑप्शन कह रहा है ROM chips are easily swapped between different brands of computer, easily आप इसको चेंज कर सकते हो लाइक पेन ड्राइव। ठीक है, अगर आप रोम के बारे में जानते हो, रीड ओनली मेमोरी, तो देखो पहला स्टेटमेंट तो रीड ओनली मेमोरी से ही आप समझ आ जाओगे कि it is the memory which can only be read, you, you can not update it और you can not change it. ठीक है, तो ऑप्शन ए तो वैसे ही गलत हो गया, ऑप्शन ए वैसे ही गलत हो गया। ठीक है जी, तो ये रीड ओनली मेमोरी होती है। ऑप्शन सी क्या कह रहा है कि very large amount of data, no, it never provides you very large amount of data. In fact ROM का जो डाटा स्टोरेज होता है वो काफी कम होता है क्योंकि इट इज वेरी एक्सपेंसिव। ठीक है, तो यहाँ पर ये उल्टा लिखा हुआ है, तो सी ऑप्शन भी गलत हो जाएगा। और रोम चिप्स को आप इजीली स्वैप नहीं कर सकते, रोम चिप अगर एक सिस्टम के लिए बनी है तो वो उसी में चलेगी, दूसरे सिस्टम में नहीं चलेगी। ऑप्शन डी भी जो है गलत हो गया। ऑप्शन बी जो है इसका करेक्ट आंसर होगा क्योंकि जो रोम का डाटा होता है it can not be easily updated और ये डिलीट भी नहीं होता एकदम से। अगर आपकी लाइट चली गई बिना, बिना सेव करे हुए तब भी इसको, इसके डाटा को कोई फर्क नहीं पड़ेगा। ठीक है, अगर आप पावर पॉइंट पे काम कर रहे हो, वर्ड पे काम कर रहे हो, क्या पता वो डाटा लॉस्ट हो जाए, लॉस हो जाए, पर रोम के डाटा पे कोई भी फर्क नहीं पड़ेगा even if the electrical power is gone. Okay, तो option B is the most appropriate answer. Alright, next question, a dash is approximately 1 billion bytes. एक मेगाबाइट में 1 बिलियन बाइट्स होते हैं, गीगाबाइट में, टेराबाइट में या नन ऑफ दिस। ठीक है, इस तरह के कई बार थोड़े से कौन-, देखो हम सबको पता होता है कि 1 K B is equal to 1024 byte, ठीक है, 1, अ, M B is equal to 1024 K B, ये तो जनरली सबको पता होता है। लेकिन कई बार इस तरह के फैक्चुअल क्वेश्चन पूछ लेते हैं कि 1 बिलियन बाइट्स स्पेसिफिकली किसमें होते हैं, तो इसका आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन बी, 1 गीगाबाइट में आपके 1 बिलियन बाइट्स होते हैं। ये टेबल थोड़ा सा, ये डेसिमल वैल्यू, बाइनरी वैल्यू या डेसिमल साइज आप नहीं भी याद करोगे तो चलेगा, लेकिन ये तो आपको पता होना चाहिए। सक्सेशन सबसे छोटा होता है बिट, फिर होता है बाइट, एक बाइट में 8 बिट्स होते हैं, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ये 8 बिट्स आपने याद कर लेना है। एक बाइट में 8 बिट्स होते हैं, पूछा जा सकता है। एक किलो बाइट में 1024 बाइट्स होते हैं, ठीक है, 1024 बाइट्स होते हैं। 1 मेगाबाइट में 1024 किलो बाइट्स होते हैं। गीगाबाइट में 1024 मेगाबाइट्स होते हैं, या रेस टू द पावर 3 कर दोगे आप इसको, पर इतना याद करने की जरूरत नहीं है। लेकिन ये टेबल सक्सेशन का आपको याद रखना है, पूछा जा सकता है किलोबाइट, मेगाबाइट, फिर गीगाबाइट, फिर टेराबाइट आता है, फिर पेटाबाइट, एक्साबाइट, जेटाबाइट और योटाबाइट। योटाबाइट जो है सबसे बड़ा होता है, ठीक है, ये भी आपको याद होना चाहिए, पूछा जा सकता है कि सबसे बड़ा इनमें से कौन सा है, तो योटाबाइट होगा, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल क्वेश्चन बना देंगे, which of the following is the largest यूनिट, ओके, ऑप्शन में दे देंगे किलोबाइट, मेगाबाइट, पेटाबाइट, योटाबाइट, तो आंसर योटाबाइट हो जाएगा, ठीक है। तो ये याद कर लेना है आपने, bit, byte, kilobyte, megabyte, gigabyte, terabyte, petabyte, exabyte, zettabyte and then yottabyte, याद कर लेना है। चलिए next fifth question, the ability of an operating system to run more than one application at a time is called. एक ऑपरेटिंग सिस्टम में आप एक से ज्यादा एप्लीकेशन एक साथ रन कर रहे हो, आपके स्मार्टफोन्स हैं, एक से ज्यादा एप्लीकेशन एक साथ रन करते हैं, आपका कंप्यूटर एक से ज्यादा एप्लीकेशंस रन करते हो आप, तो उसमें, अ, उसको हम क्या कहते हैं, उस ऑपरेटिंग सिस्टम की उस एबिलिटी को क्या कहते हैं? इजी है, ठीक है, ज्यादा मुश्किल नहीं है ये भी। ऑप्शन ए कहता है मल्टीटास्किंग, बी कहता है ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड प्रोग्रामिंग, सी कहता है multi user computing and D is saying real time. तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, एक साथ दो काम करने हैं, तो एक साथ दो काम कर रहे हैं तो हम किसी को क्या कहते हैं कि भाई मल्टीटास्क कर रहा है, वो एक साथ मल्टीटास्किंग कर रहा है, तो यहां पर भी आंसर आपका मल्टीटास्किंग ही रहेगा। आसान सा सवाल है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Which among the following is a language used in a computer that is very similar to the language of humans and is easy to understand? ऐसी कौन सी लैंग्वेज जो आप कंप्यूटर्स में यूज करते हो जो बहुत सिंपल होती है to understand and is you know like the language of the humans, ठीक है, उसको आप क्या बोलते हो? Source code, machine language, high level language, object code. तो यहाँ पर आंसर हो जाएगा आपका option C, high level language. देखो हाई लेवल लैंग्वेज उसको बोला ही इसीलिए जाता है क्योंकि easily humans can understand it. Machine language को ह्यूमंस अंडरस्टैंड नहीं कर सकते, मशीन लैंग्वेज कुछ ऐसे बन करके आएगी, ठीक है, इस तरह से आएगी, सिंबल्स की फॉर्म में आएगी, ठीक है, तो ये नहीं होगा। ऑलराइट, तो आंसर इसमें हाई लेवल लैंग्वेज हो जाएगा। तो high level language is a programming language, जैसे कि सी, फॉरट्रैन, पास्कल, ठीक है, और प्रोग्रामर्स जो हैं इसी का इस्तेमाल करते हैं टू राइट प्रोग्राम्स। ओके, आपने देखा होगा वेरियस लैंग्वेजेस में तो जो अल्फाबेट्स यूज किए जाते हैं वो इजी टू अंडरस्टैंड होते हैं, जैसे उसमें बॉडी ऐसे करके प्रोग्रामिंग वगैरह होती है ना, मैं प्रोग्रामर नहीं हूँ, मुझे इतना नहीं आता, पर ऐसे ही प्रोग्रामिंग की जाती है, ठीक है। तो ये लैंग्वेज तो आप समझ सकते हो ना कि लिखा क्या हुआ है। दो आपको प्रोग्रामिंग करनी तभी आएगी जब आपने लैंग्वेज को अच्छे से पढ़ समझा है कि किस तरह से उसको कोड किया जाता है, पर लेकिन लैंग्वेज अंडरस्टैंडेबल होती है, इसीलिए इसको हाई लेवल लैंग्वेज कहते हैं, ठीक है। चलिए question number seven, What is the sequence of events that occur in the computer when it is interpreting and executing an instruction known as? अब आपने कोई इंस्ट्रक्शन दे दी कंप्यूटर को, आप कंप्यूटर ऑपरेट कर रहे हो, आपने कंप्यूटर को कोई इंस्ट्रक्शन दे दी, ठीक है, तो कंप्यूटर उस इंस्ट्रक्शन को फॉलो करने के लिए एक पूरा प्रोसेस फॉलो करेगा, पूरे इवेंट्स के थ्रू वो एक गुजरेगा। तो उन इवेंट्स को क्या कहा जाता है? उनको कहा जाता है आपका ऑप्शन बी, इंस्ट्रक्शन साइकिल। उनको क्या कहा जाता है? Instruction cycle. ऑलराइट, तो instruction cycle is the basic operational process of a computer. एक ऑपरेशनल प्रोसेस है। जैसे अगर आपको भी, आप कहीं पर जॉब करते हो, आपको कोई आपका जो सुपीरियर है वो आपको कोई इंस्ट्रक्शन देता है तो एक आप प्रोसेस फॉलो करते हो कि हाँ इस तरह से आप काम करोगे। तो सिमिलरली कंप्यूटर को आपने इंस्ट्रक्शन दे दी कि I want to do this, तो कंप्यूटर एक पूरा ऑपरेशनल प्रोसेस फॉलो करेगा, ठीक है। वो अपनी मेमोरी में से डाटा कलेक्ट करेगा जो उस चीज से रिलेटेड उसके पास है, ठीक है, और फिर वो देखेगा कि क्या एक्शंस उसको परफॉर्म करने हैं and ultimately the result will be given. Okay, तो उसको क्या बोलते हैं, इंस्ट्रक्शन साइकिल, याद रखना है। Eighth question, a word in a web page that when clicked opens another document. बहुत आसान है, बहुत आसान है। मैं आपको कहता हूं ना कि भाई पीडीएफ Download करना है तो डिस्क्रिप्शन में से Download कर लो, डिस्क्रिप्शन में लिंक गिवन है, तो क्या होता है, एक तरह का हाइपर लिंक होता है, ठीक है, एक लिंक होता है, वो यूआरएल होता है, एक लिंक यूआरएल होता है। कई जगहों पर आपको सिर्फ ये देखा मिलेगा click here, click here, click here. ये जो क्लिक here वाला जो प्रोसेस है ये होता है हाइपर लिंक, ठीक है, कि आपने हाइपर लिंक पे पहुंच जाओगे, या फिर आपने किसी इमेज के ऊपर क्लिक किया तो उसमें हाइपर लिंक जुड़ा हुआ होता है, वो आपको किसी दूसरे वेब पेज पर ले जाएगा। तो आंसर यहां पर क्या होगा, ऑप्शन सी होगा। Next, computers use the dash number system to store data and perform calculations. Which number system is used by the computers to store data and perform calculations? So that is binary. ठीक है, इस केस में आंसर क्या हो जाएगा आपका, option C, binary number system जो है कंप्यूटर्स यूज करते हैं, not decimal, not hexadecimal, not octal, it is the binary computer system. चलिए लास्ट क्वेश्चन, टेंथ नंबर का क्वेश्चन है ये आपका, the number of pixels displayed on a screen is known as the screen. Pixels जो आप, आपको जो स्क्रीन पर आप देखते हो, चाहे वो आपकी मोबाइल की स्क्रीन है, चाहे वो आपकी कंप्यूटर स्क्रीन है, चाहे वो आपकी टीवी स्क्रीन है, तो हम बोलते हैं कि ये इतने पिक्सल्स का है। तो क्या है इतने पिक्सल्स का? रेजोल्यूशन, रेजोल्यूशन, ठीक है। रेजोल्यूशन की जब हम बात करते हैं, डिस्प्ले क्वालिटी की जब हम बात करते हैं, तो that is the number of pixels. Okay, उससे आपका रेजोल्यूशन डिटरमाइन होता है, आंसर ए हो जाएगा। Alright, so resolution is the number of pixels. Basically pixels क्या होते हैं, इंडिविजुअल पॉइंट्स ऑफ कलर, जो कलर कॉम्बिनेशन और कलर क्वालिटी जो आपका है सारा डिस्प्ले मॉनिटर पर आता है, ठीक है। तो sharpness of image on a display depends on the resolution and the size of the monitor, ठीक है। अगर एक छोटी इमेज है, एक छोटी इमेज है, आप उसको बड़े स्क्रीन पर लगाते हो, फुल स्क्रीन पर, तो वो पिक्सल्स उसके फट जाएंगे, तो इमेज क्वालिटी खराब हो जाएगा। हम कहते हैं ना पिक्सल्स खराब हो गए इसके, रेजोल्यूशन खराब हो गया उसका, मेनली हम ये कहना चाहते होते हैं, ठीक है जी। चलिए तो ठीक है दोस्तों, यहाँ पर ये दस क्वेश्चन हो गए, काफी अच्छे दस क्वेश्चन थे। ऐसे ही आपने क्वेश्चंस करते जाने हैं कंप्यूटर के, पांच में से तीन या चार क्वेश्चन तो आप निकाल ही लोगे फिर इजीली, ठीक है। और तीन या चार अगर आपने कंप्यूटर में कर लिए, अगर पांच क्वेश्चंस भी आए, मैं एज्यूम करके चल रहा हूं इस बार, तो तीन या चार भी कर लिए तो वो आपका अच्छा हिट रेशियो होगा, ठीक है। बाकी के प्लेलिस्ट आपकी स्क्रीन के ऊपर है, वो आप देख लीजिए, आपको हेल्प करेंगे। प्लस चैनल को सब्सक्राइब करना है और शेयर करना है, जितने ज्यादा लोग जुड़ेंगे उतना ज्यादा मजा मुझे पढ़ाने में आएगा, आपको पढ़ने में आएगा, कंटेंट क्वालिटी और ज्यादा इंप्रूव हो जाती है उससे, क्योंकि एनकरेजमेंट मिलता है, ठीक है। चलिए तो मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए all the best and bye bye.